नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरन। uttar pradesh की योगी सरकार में जल्द ही होगा कैबिनेट विस्तार और सुबह सपा के नेता आरएलडी के नेताओं को मिलेगी अब कैबिनेट में जगह। जी हां, आपके लिए बता दें कि अगले 24 घंटे में लगातार ये उम्मीद जताई जा रही है कि योगी कैबिनेट का विस्तार होने वाला है, क्योंकि दिल्ली से अचानक लौटते ही राजभवन पहुंचे सीएम yogi adityanath. देखिए, दिल्ली से लौटते ही जो है वो राजभवन यानी कि राज्यपाल से मिलने पहुंचे आज सीएम yogi adityanath और मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर अब लगातार हो रही है uttar pradesh और सियासी गलियारों में चर्चा। और इस बार जो <clears throat> कैबिनेट में विस्तार होने वाला है, जिसमें आरएलडी, सुबह सपा और BJP के कुछ नेताओं को दी जाएगी मंत्रिमंडल में जगह और लगातार ओपी राजभर के नाम को लेकर भी हो रही है चर्चा। जी हां, मंत्रिमंडल विस्तार से पहले सीएम yogi adityanath पहले ही दिल्ली पहुंचे थे और अब उन्होंने जो है वो पार्टी हाईकमान के साथ इसको लेकर चर्चा की। प्रस्तावित मंत्रियों के नामों को लेकर मोहर लगने के बाद अब सीएम ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात भी की है। देखिए, लोकसभा चुनाव को लेकर BJP जो है वो लगातार अपनी कई रणनीतियों पर काम कर रही है और इसी रणनीति में एक मुख्य जो प्रक्रम है वो ये भी है कि सीएम yogi adityanath की सरकार में कैबिनेट विस्तार हो। और देखिए, मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो है वो uttar pradesh में दो में से तीन सीट तीनों में जो है वो योगी सरकार यानी कि योगी कैबिनेट का विस्तार हो सकता है। और UP के इस मंत्रिमंडल में सहयोगी दलों के विधायक को मंत्रिमंडल में जो है वो मंत्री पद से नवाजा जाएगा। कयास लगाए जा रहे हैं कि इसी को देखते हुए NDA के सहयोगी दल सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी यानी कि सुबह सपा चीफ ओम प्रकाश राजभर ने राजधानी लखनऊ से बाहर जाने का तमाम प्लान जो है वो कैंसिल कर दिए हैं। और अब लगातार खबर ये आ रही है कि पूर्वांचल की 26 सीटों पर अपनी पैठ और प्रभाव डालने वाले ओम प्रकाश राजभर को जो है वो योगी कैबिनेट में जो है वो जगह दी जा सकती है। और इसी के साथ आरएलडी के नेताओं के भी नाम पर चर्चा हो रही है। जी हाँ, ओपी राजभर और ओल्ड आरएलडी के एक कोटे से जो मंत्री हैं उनके बनाए जाने की लगातार अटकलें जो है वो तेज हैं और ये विधायक एमएलसी ले सकते हैं योगी की कैबिनेट में मंत्री पद की शपथ। देखिए, अभी कैबिनेट विस्तार को लेकर लगातार जो है वो सियासी गलियारों में चर्चा तेज है, जिनको लेकर कुछ नाम जो है वो सामने भी आ चुके हैं। एक तरफ सुबह सपा के चीफ ओपी राजभर को जो है वो कैबिनेट में जगह दी जा सकती है, तो वहीं दूसरी दूसरी तरफ राजपाल बालियान जो कि आरएलडी की तरफ से हैं, इन्हें भी कैबिनेट में जगह दी जा सकती है। और वहीं दूसरी तरफ है दारा चौहान जो कि BJP के नेता हैं और इन्हें भी uttar pradesh के योगी कैबिनेट में जगह दी जा सकती है। और देखिए, मंत्री बनाए जा सकते हैं आकाश सक्सेना जो कि BJP की तरफ से हैं और वहीं दूसरी तरफ प्रदीप चौधरी का नाम जो है वो भी सामने आ रहा है जो कि आरएलडी की तरफ से। देखिए, लोकसभा चुनावों में अब ज्यादा समय नहीं रह गया है और सुबह सपा के चीफ ओम प्रकाश राजभर कई बार बोल चुके थे कि उन्हें जो है वो मंत्रिमंडल में जगह दी जाए, जब चुनाव संहिता जो है वो लगे और उससे पहले ही उन्हें जगह दी जाए। और इन तमाम मांगों को देखते हुए ही जो है अब वो uttar pradesh यानी कि योगी कैबिनेट में ये विस्तार किया जा रहा है। एक तरफ नेताओं के नामों को लेकर चर्चा जो है वो तेज हो चुकी है, लगातार नाम सामने आ रहे हैं। आरएलडी, सुभासपा और BJP के जो नेता है उनके नाम सामने आ रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ देखिए, लोकसभा चुनाव को लेकर लगातार रणनीति जो है वो BJP की तरफ से तैयार की जा रही है। कब दिल्ली में जो है वो कल मौजूद थे uttar pradesh के सीएम yogi adityanath और जैसे ही आज वो uttar pradesh पहुंचे और वो जैसे ही uttar pradesh पहुंचे, मिलने पहुंचे वो राज्य की राज्यपाल आनंदीबेन से, यानी कि अब जल्द ही जो है वो कैबिनेट विस्तार के आसार जो हैं वो uttar pradesh में नजर आ रहे हैं। और देखिए, अगर हम बात करें इस कैबिनेट विस्तार को लेकर तो पूर्वांचल की 26 सीटों पर जो है वो ओम प्रकाश राजभर की पार्टी जो है उनका प्रभाव माना जाता है सुभाष सपा का, और इसीलिए राजभर को जो है वो UP सरकार में मंत्री बनाए जाने की चर्चा चल रही है। राजभर जो है वो लंबे समय से UP मंत्रिमंडल में शामिल किए जाने का इंतजार कर रहे थे और कहा जा रहा था कि अगले दो दिनों में जो है वो उनकी ये इच्छा पूरी हो सकती है। जिस तरीके से उनका नाम जो है वो कैबिनेट विस्तार को लेकर लगातार सामने आ रहा है। और एक कारण ये भी है कि देखिए, अगर अब मंत्रिमंडल में सुभाष सपा के चीफ यानी कि ओम प्रकाश राजभर को ये जगह दी जा रही है तो ये बड़ा झटका जो है ये समाजवादी पार्टी के लिए भी है, क्योंकि समाजवादी और Congress जो है वो uttar pradesh से अब उन दोनों का सीटों पर बंटवारा तो हो चुका है, पर कभी समाजवादी पार्टी के साथ ही गठबंधन बनाकर थे, चाहे फिर वो आरएलडी हो या फिर सुभाष सपा। देखिए, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी जो है वो uttar pradesh के विधानसभा चुनाव में भी समाजवादी पार्टी के साथ थी और आरएलडी भी उनके साथ थी, पर जैसे ही अब लोकसभा चुनाव का समय पास आ चुका है, दोनों ही पार्टियां, एक तरफ सुभाष सपा तो वहीं दूसरी तरफ आरएलडी ने जो है वो NDA का दामन थाम लिया है।
BJP का दामन थाम लिया है और BJP अपने सहयोगी दलों को जो है वो बिल्कुल भी निराश नहीं करना चाहती है uttar pradesh में, और इसीलिए आरएलडी और सुभाष सपा और अपने कुछ नेताओं को जो है वो इस बार इस मंत्रिमंडल में जगह दी जा रही है, जो विस्तार की बात लगातार सामने आ रही है। और आज अगर ये uttar pradesh की योगी सरकार में कैबिनेट विस्तार हो रहा है तो इसमें कोई ज्यादा नेताओं को जो है वो नहीं लिया जा रहा है, ज्यादा मंत्री पद पर जो है वो नेताओं को नहीं बिठाया जा रहा है। जी हाँ, सिर्फ चार से पांच नाम ऐसे रहने वाले हैं जिन्हें मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी, जिसमें आरएलडी के भी नेता हैं, सुभाष सपा के भी नेता हैं और BJP के भी नेता हैं। और जिन जिन नेताओं के नाम नाम आगे चल रहे हैं, जिन विधायक या एमएलसीओ के नाम आगे चल रहे हैं, मैं वो आपको पहले ही बता चुकी हूं, जिसमें राजपाल बालियान आरएलडी की तरफ से हैं, ओपी राजभर जो कि सुभाष सपा की तरफ से हैं, दारा चौहान जो कि BJP और राज्य मंत्री बनाए जा सकते हैं, आकाश सक्सेना जो कि BJP की तरफ से हैं और प्रदीप चौधरी जो कि आरएलडी के नेता हैं। इन्हीं पांच नामों को लेकर लगातार चर्चा जो है वो सियासी गलियारों में इस समय पर तेज है कि आखिरकार योगी कैबिनेट में इन तीन, इन पांच लोगों को क्या जगह दी जाएगी। क्या यही वो पांच नाम है जिन पर अब मोहर लग चुकी है या फिर अभी कुछ और बदलाव होना बाकी है। और देखिए, UP में मंत्रिमंडल विस्तार तारीख सामने आ, जो है वो आने वाली है। जल्द ही सीएम yogi adityanath की सरकार का कैबिनेट विस्तार हो सकता है। सूत्रों का कहना है कि 10 मार्च तक योगी मंत्रिमंडल का जो है वो विस्तार हो सकता है और इसमें आरएलडी के कोटे से एक मंत्री भी बनाया जाएगा। मंत्रिमंडल दो चार दिनों में जो है या फिर यूं कहे कि कभी भी हो सकता है। और इसी के साथ जो है वो आरएलडी के मंत्री बनने के अलावा ओम प्रकाश राजभर, दारा सिंह के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के कुछ और नेताओं को जो है वो मंत्री इस बार बनाया जाने वाला है। विधानमंडल के बजट सत्र के बाद योगी योगी <clears throat> मंडल में जो है सुगबुगाहट जो है वो शुरू हो गई है और आसार ये है कि मंत्रिमंडल का विस्तार व्यापक फेरबदल की वजह से सीमित होगा। और घोसी विधानसभा उपचुनाव हारने के बाद भी भाजपा की ओर से विधान परिषद में भेजे गए दारा सिंह चौहान और NDA में फिर शामिल हुए सुभाष सपा के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर को जो है वो इस बार कैबिनेट में जगह दी जाएगी। इसी तरीके की लगातार खबरें सामने आ रही हैं। और देखिए, राजभर ने जो है वो NDA और दारा सिंह चौहान के सपा छोड़ने के बाद भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद से ही दोनों के मंत्रिमंडल में शामिल होने की लगातार अटकलें जो हैं वो लग रही थी। और अब घोसी उपचुनाव में मिली हार के बाद जो है वो चौहान और राजभर दोनों ही निशाने पर थे। हालांकि अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में जो है अब ये फैसला लिया जा रहा है। देखना अहम रहेगा कि कब होता है, है uttar pradesh की योगी सरकार में कैबिनेट विस्तार, जिसको लेकर नामों की चर्चा अब लगातार तेज बनी हुई है। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।